हाई अबरीवन, वेलकम टू जेया टूटोरियल्स, आएम यूर फ्रेंड राहूल जैसवाल फ्रेंड्स, आज के जो वीडियो ये बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट होने वाला है 12th Standard के स्टूडेंट्स के लिए क्योंकि अगर कोई बच्चा 11th Standard में था और 11th Standard को बहुत अच्छी तरीके से पास आउट करके 12th में आ चुका है और वो ये सोच रहा है कि मैं अपने 12th की पढ़ाई को कैसे स्टार्ट करूँ या फिर अभी तक उसने 12th की पढ़ाई के शुरुआत नहीं किये दोस्तों तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट होने वाला है जी हां दोस्तों 12th Standard एक ऐसा फेज होता है लाइफ का जो की बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंट होता है and it is also called as the career deciding phase क्योंकि आप जो भी stream से पढ़ रहे होंगे 12th में आप science में होंगे या फिर commerce में होंगे या फिर arts में होंगे ठीक है तो इस वक्त अगर आप 12th Standard में आ चुके हो तो आपके मन में गोल जरूर से decide हो चुका होगा बहुत अच्छी तरीके से pass out होना पड़ेगा आपके मन में एक percentage का criteria होगा कि यार मुझे यार at least 80-90% निकाल ने हैं 70% निकालने हैं तब जाके मुझे ये चीज मिलेगा मुझे जेडबली में ऐसा perform करना है तो ये आपके दिमांग में होगा तो उसके लिए आपको पढ़ाई करना पड़ेगा और पढ़ाई करने के लिए एक सही दिशा होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आपने 11th में उमीद करता हूँ कि बहुत अच्छी तरीके से पढ़ाई किया होगा और 11th में आपने हर टाइम में हर जो student होता है हर standard के बच्चे होते हैं उनके बार में सोचता हूँ और आप लोग 12 में दोस्तों आप लोग के लिए तो मेरे प्रती और भी ज्यादा बड़ी जिम्मेदारी है इस वक्त और इस साल से हमने वो जिम्मेदारी को बहुत अच्छी तरीके से accept कर लिय है और इस साल से हम आपको बहुत अच्छी तरीके से चीजे देने वाले हैं लेकिन आपको पस ये वीडियो को end तक देखना है कुछ important बाते हैं वो सुन लो बाद में decide कर लेना कि क्या करना है ठीक है चले शुरुआत करते हैं तो सबसे पहले जैसा मैंने बोला कि उमीद करत ये जो वीडियो में बना रहा हो ये जून के starting में बना रहा हो तो आपके पास कुछ समय है और ये जो समय आने वाला है ये बहुत बड़ा समय आने वाला है एक बदलाओ का समय आने वाला है और ये समय को अगर आपने utilize अच्छे से कर रही है तो definitely जो आपने सोचा था कि मु इछले साल की बात है, हमने आपके लिए कई सारे वीडियोस बनाए हैं, ठीक है, और पूरी तरीके से मेहनत हमने आपके लिए किया था, डेडिकेशन के साथ किया था, और आपके लिए हर सब्जेक्स के वीडियोस बनाने की कोशिश किये थे, लेकिन हम जो है न, ट्राय किये, हमने जितना हो से के हमारा जो efforts था वो डाल दिया लेकिन फिर भी हम उस पे बहुत ज़्यादा successful नहीं हो पाई क्यों इसके पीज़े का छोटा सा reason में बताना चाहूंगा कि जैसे कि आप जानते हो कि हमारा जो channel जेया tutorials इस पर हम हर students के बारे में सोचते हो तो starting from the 7th standard, 8th standard, 9th standard and 10th standard ये चारो का तो इतना ज्यादा deeply lectures आ रहे थे कि 11th के लिए possible नहीं हो पा रहा था तो भी हमने लगबग 70 to 80% syllabus हमने complete करवाया है आपके लिए हमारे channel के उपर आप जाके देख सकते हो तो there will be so many videos जो आपके उस वक्त यानि कि जब आप 11th में रहे होंगे उस वक्त के जो आपके exams में आने वाले थे क्योंकि बहुत सारे exams बहुत सारे chapters को reduce कर दिया गया था because of covid तो वो हमने ध्यान में रखा था और उस हिसाब से हमने बनाए थे लेकिन आज मैं अगर बात करूँ तो हमारे चैनल पर A to Z chapters अवेलेबल नहीं है for 11th Standard ठीक है लेकिन हमने जैसे आपसे वादा किया था क्राम हम हम जो है 11th Standard 12th Standard दोनों के लिए ही new batches start करने वाले हैं इसमें हम आपको 11th तो 11th लेकिन आप लोग जोब अभी 12th में आ चुके हो ना आप लोग के लिए भी बहुत बेतरीन तरीके से दूसरे के भी हो लेकिन बोलते हैं कि आप new student है हमारे जैर टुटरिल्स पे पहली बार आयो ना तो मैं आपसे एक चीज बोलूँगा कि हमने बहुत मेहनत किया यह पिछले दो साल की जो जर्नी रही हमारी बहुत मेहनत भरी रही है और मैं आपसे वादा करता हूं कि अगर भले ही नए आए हो इस चैनल पे हम आपको quantity और quality वीडियो के subject wise हर चीज देने के लिए तयार है हम मेहनत करेंगे ठीक है तो यहाँ पे मैं आपको बताऊं 12 में आप आ चुके हो we don't let you down हम आपको कभी भी let it down होने ने देंगे यह मेरा आपसे वादा है राहूल सर का आपसे नया तरीका हम लोग जल्दी लाने वाले हैं coming soon इसके लिए बस ready रहना और उसके लिए आप लोग को थोड़ा सा support चाहिए we need your support दोस्तों आप लोग अगर हो तभी है ठीक है ना हम लोग जैसे कि आप जानते हो यार आपके बिना हम सोच भी नहीं सकते हमारे जिंदेगी तो यूटूब पे नहीं काम किया मैं offline lectures ले चुका हूँ लेकिन YouTube पे हमने कभी नहीं पढ़ा है तो यह first time होगा हमारे जया टूटोर्यस की journey में कि हम 12 को पढ़ाने जा रहे होंगे हमारे चैनल पे तो बस आप लोगों का थोड़ा सा support चाहिए और थोड़ा सा बोलते है ना blessings अ सबसे पहले अगर आप धान दोगे तो start early यह बहुत सारे बच्चे गलती क्या करते हैं जब वो 12 स्टांडर में आ जाते हैं यह ध्यान से सुनना बच्चे लोग 12 स्टांडर में अगर हो तो सबसे पहले बच्चे गलती यह करते हैं कि वो start early नहीं करते हैं जल्दी सकेंगे जो कि बिल्कुल गलते दोस्तों अगर आप ऐसा सोचोगे कि मैं लास्ट लास्ट में पढ़के निकाल लूँगा तो यह possible नहीं है लास्ट में इतना प्रेशर जनरेट हो जाता है जितना हो सा कि हम से जल्दी हम आपको चीज़े प्रवाइड करने की कोशिच करेंगे ठीक है तो आप लोगो को क्या कर रहा है आप अभी से अपनी पढ़ाई की शुरुआत करो बिकाउस वी आर अल्रेडी इन जून हम जून में आ चुके हैं तो अगर आप जून से काउंट करो जून जुलाइ अगर सेप्टेमर अक्टोबर नमेंबर सेंबी जैनवरी फैब्री मतलब 9 मन्त है आपके पास सिर्फ माफ करना ठीक है 9 मन्त है आप 3 करो, 9-3-2-7, 270 दिन, ठीके, 270 दिन लगते हैं, लेकिन 270 दिन में इमाजिन करो कि आपके लाइफ में कितनी सारी परिशानिया, प्लस कितने सारी चीजे, प्लस आपको regular college भी जाना होगा, 12th में आप पढ़ रहे होंगे, तो तूशन्स अगर आप जाते हो, तो तूशन्स में रखना, तो 9 month है, लेकिन एक और आपको motivation वाली बात अगर मैं कहूंगा दोस्तो, 9th month ना बहुत होता है, क्योंकि 9th month में देखा जाए ना, तो लोग न, UPSC जैसे exam को clear कर लेते हैं, यार, समझ में आ रहा है, 9 month में UPSC जैसे exams भी clear हो सकते हैं, ये तो सिर्फ 12 standard है, तो tension बिल्कुल मत लेना, ऐसा आपने सोचा होगा कि मुझे 90-95% लाने है, तो लेते में ये भी possible होता है, सिर्फ 9 मेने के पढ़ाई में, tension मत लेना, उसके लिए सही guidance और सही एक enthusiasm चाहिए, जज़बा चाहिए, कि यार मैं करके रहूँगा, यार मैं करके दिखाऊँगा, ये पहले उसके ओपर ध्यान देना शुरू करो, conceptual knowledge क्या होता है, हर सब्जेक का, physics हो गया, chemistry हो गया, math हो गया, biology हो गया, हर एक का थोड़ा basics को समझो, conceptual knowledge हो सकता है, तो 11 standard के वीडियो साब देख सकते हो, 11 standard की books उटा के देख सकते हो, कुछ पुराने concept और कुछ पुराने formulas आप करो सकते हो, ज्यादा नहीं, कुछ दिन में एक घंटा भी time दोगे ना, तो आपका पहले का concept हो clear हो जाएगा, जैसे आपका पहले का concept clear हो जाएगा, फिर आजाओ main subject by subject को एक target बना, time table set करो और उसके साब से पढ़ना start कर दो, जैसे कि मैंने यहाँ पर कुछ important चीज़े बता उसका कुछ theory होगा, plus theory तो आपको समझ में आगी, what do you mean by circular motion, ठीक है यह आपको समझ में आगे, लेकिन उसका derivation क्या है, कैसे हम time के साथ उसको relate कर रहे है, यह सभी चीज़ को आपको focus करना बहुत important है दोस्तो, और अगर आप यह चीज़ focus कर पा रहे हो, ठीक है ना, तो यह physics जो है आपको easy लगने रगेगा, बहुत सारे लोगो physics बहुत hard लगता है, लेकिन उसमें जो सबसे important चीज़ होता है, derivation, प्लस उसका concept, यह अगर आप समझ पा रहे हो, अच्छी तरीके से, कहां से मिलेगा, वीडियो के थू मिल सकता है, हम पुरी कोशिश कर रहे हैं, हर ची easy होता है, and you know that physics में numerical कितना ज्यादा important और कितना ज्यादा weightage का आता है, correct है, तो इसके पर focus करो, enlarged but not the least, physics में theory, क्या बज़ गया, theory बज़ गया, तो theory को जितना हो सके, याद करते जाओ, कोई भी topic हो, theory बहुत important होता है, और theory के बज़े से लोग, बहुत सारे लोग पास भी ह लोगा, लेकिन कभी-कभी जो होता है, जान बचाने वाला जो काम करता है, वो theory करता है, तो theory को कभी neglect नहीं करना, ठीक है न, इसको underestimate मत करना theory को, यह theory बहुत important है, ठीक है, and जीतना हो सके, जादा पढ़ाई करो, आप 11th में कैसे भी पढ़ाई क्या होगा, ठीक है, लेकिन 12th 12th है दोस्तों, तो उसको एकदम high level का पढ़ाई शुरुआत करो, वैसे यह आप chemistry में दिमाग लगा सकते हो, क्या theoretical knowledge तो होता ही है, theory जो है, जो भी होगा, कोई भी चीज होगा, ठीक है न, basic concept होगा chemistry का, वो पढ़ लो, ठीक है न, जो भी है, अब आप देखो कि reaction वाला पार है, SN1 reaction क्या होता है, तो उसका concept अगर पता है, तो आप अगर याद नहीं कर रहे हो, तो भी आप लिखके आजाओगे, कुछ ने कुछ एक्जाम में, और उसके marks भी आपको मिलेंगे, हाँ, 4 में से 4 तो नहीं मिलेंगे, 4 में से 2 या 3 तो मिल जाएंगे, तो आप at least 70% तक प practice करो, क्योंकि reaction दिखने में हान लगता है, लेकिन एक बार उसको दिमाग में concept आ गया, और जब आप लिखके practice कर लोगे, reactions तो आपको सबसे easy लगेंगे, हर एक type के 2-3 reactions याद होने चाहिए, वो आप कर खेलो, तो इसमें आप study भी कर सकते हो, और study के साथ writing practice is more important in chemistry, ये चीज ध्यान में रखना, ठीके, अगला है mathematics, mathematics subjects, part one, part two, दोनों आप ले सकते हो, तो इसमें सबसे important होता है, formulas को consider करना, formulas और साथ में उसका concept, कोई भी चीज हो, यार, लोग घबराते हैं, इंटी, normally derivation से, मतलब बोलते हैं, कि कैसे करूँगा, derivatives कैसे solve करूँगा, ठीके न, integration कैसे solve करूँगा, ठीके न, मतलब, उनके दिमाप में क्या होता है, बहुत, बहुत बहुत बड़ा चीज है, मतलब मेरे, जब मैं standard में था, 12th standard में था, तो मैं एक चीज़ सोचता था, क्या, derivation कैसे solve करूँगा, हा, inntegration कैसे solve करूँगा, तो मैं हमीशे घबराता था, ठीक हैं, तो वो चीज आपको घबराने के ज़रत है, क्योंकि यार उसमें है क्या, उसमें एक ऐसा चीज है, जो formulas है, इसका integration यह होता है, इसका derivative होता है, यह आप दोनों को एक दूसरे को relate कर सकते है, because यह आल नों, integration और derivative एक दूसरे के opposite है, correct है, यह दोनों को आप relate करो बस, अगर आप उसको relate कर पा रहे हो, तो दोनों ही सबसे easy लगेंगे, जैसे मैंने किया था, हर आपको चीज बताया जाएगा, आगे आगे जब वीडियोस हमारे चालू हो जाएगे, lecture by lecture वीडियोस चालू हो जाएगे, conceptual knowledge में देना चालू कर दूँगा, तो हर चीज आपको समझ में सकता, learn करके नहीं जाया सकता, तो math से कैसा चीज जिसको देखा जाता है, समझा जाता है, concept, formulas को याद किया जाता है, और उसको practice किया जाता है, जितना आप derivative और integration जैसे चीज़े होते हैं, definite integrals हो गया, यह सब बहुत सारे चीज़े हैं, मैं तो कुछ ही नाम ले रहा हूँ, बहुत बड़ा चीज़े, लेकिन आप उसको जितना practice करको लोगे, उतना आपके लिए beneficial रहेगा, वो ध्यान में रखना है, लास्ट पार्ट है, biology, अगर आपके पास biology option है, subject है, तो biology में सब कर पहले होता है, concept समझना, उसका meaning समझना, जो fundamental चीज़े हैं, उसका meaning समझो, ठीक क्योंकि उसमें biology में लिखना बहुत पढ़ता है, comparative to physics and chemistry and maths, maths में तो practice सिफ लिखना मतलब solve करना होता है, लेकिन याद किया होगा जो लिखना होता है, वो biology में सब से यादा होता है, यह चीज़ दिमार्ट में रखना, ठीक है, मैं आपको यही चीज़ बोलना चाहूँगा, एन एक और चीज़ बोलूगा कि हमेशा target करना कोई बड़े चीज़ की, जैसे हम सोस्ते ने life में मुझे यह करना है, वैसे आप 12 में हो तो target करो 90%, no matter कि आप एक medium student हो, no matter आपने जिंदगी में कभी 80% के उपर नहीं रहा होगे, तो भी आप 90% ला सकते हो, यह target बनाओ, अपन हमारा concept clear हो रहा है, इफ हम उसको practice करके ले रहे हैं, हम उसके उपर पुरी जान लगा रहे हैं, तो definitely 90-95% तक बच्चे लाते हैं, या देखा है मैंने, ठीक है, तो यह भी possible है, जरूर से try करना, बस जाते जाते यही बोलना चाहूंगा, all the very best, 12th start कर दे, हम भी अपने पूर 11 तक support दिखा है, वैसे 12th का जो नया batch आ रहा है, उसके लिए बिल्कुल support दिखा है, और अपने दोस्तों तक यह message मेरा पोचा दे, कि हमारे JR Tutorials पे अपसे 12th भी आ जाएगा, ठीक है दोस्तों, चलो फिर आज के लिए इतना ही यह वीडियो आपको कैसा लगा है, फ्लीज ह अपलोड करेंगे, तो आप लोगों को notifications मिलती रहेगी, ठीक है friends, तो जल्दी मिलेंगे हमारे new वीडियो में, तब तक के लिए, thank you and goodbye.